हेलो दोस्तों, नमस्कार, गुड मॉर्निंग। दिन के साढ़े छः बज गए हैं और हम अपने मटर के खेत में आ गए हैं। और जैसा कि मेरी मटर की खेती ये है दोस्तों, पंद्रह बिस्से में है और ये रचना मटर है। जैसा कि आप देख रहे हैं, खेती अच्छी है और हरा भरा है। दोस्तों, अभी हमने इसका कल भराई किया है और ये पूरी तरह से फूल ले चुका है। जैसा कि आप देख रहे हैं, ये फूल ले चुका है। और <clears throat> जानवरों का दोस्तों यहाँ बहुत प्रकोप है, जैसा कि आप देख रहे हैं। इधर सब खेती ही खेती होती है और ये है मड़वा जिसको हम लोग रखते हैं यहाँ पर। रात में हम लोग रुकना पड़ता है यहाँ जानवरों की वजह से, जानवरों को बचाने के लिए, जानवरों से बचाने के लिए चना को और मटर को <clears throat> यहाँ रुकना पड़ता है दोस्तों। तो काफ़ी स्ट्रगल और मेहनत करना पड़ता है दोस्तों, तब जाके हम लोग पैदा करके और शहरों में भेजते हैं। जैसे भाइयों लोगों के लिए, जो हमारे भाई बहन बंधु जो शहर में रहते हैं तो उनके लिए किसान ज़्यादा से ज़्यादा मेहनत करते हैं दोस्तों। उसके बाद ही कोई फसल तैयार होके मार्केट में जाती है और मार्केट में जाने के बाद हमारे भाई लोग जो शहर में रहते हैं उनके लिए ये हो जाता है। <clears throat> जैसा कि आप देख रहे हैं, मटर मेरा बिल्कुल तैयार है, फूल ले चुका है दोस्तों। ये पंद्रह दिन बाद बिल्कुल ये फल दे देगा। पंद्रह दिन बाद ठीक है फल देना चालू कर देगा। और <clears throat> अभी इसमें थोड़ा सा खाद का भी उपयोग किया गया है, जैसा कि डाई थोड़ा उपयोग किया गया है इसमें। डाई का मात्रा जो हल्का नुमा ज़्यादा यूज़ नहीं किया जाता मटर की खेती में, चना की खेती में, तो थोड़ा बहुत यूज़ करने के बाद दिया जाता है दोस्तों। जैसा कि आप देख रहे हैं, पूरा फूल एक तरह से फूल ले चुका है, अच्छा है, बढ़िया है। और थोड़ा कॉस्टली होता है, बारीकी खेती है दोस्तों, नुकसान बहुत ज़्यादा होता है क्योंकि इस समय जानवरों का प्रकोप ज़्यादा से ज़्यादा है, जानवरों का प्रकोप ज़्यादा से ज़्यादा है, इसलिए हम लोग यहाँ ये जो आप देख रहे हैं तो यहाँ रात में हमारे फैमिली के एक लोग रुकते भी हैं, जिससे जानवरों को देखने के लिए, जिससे कि यहाँ नुकसान ना हो किसी प्रकार का। तो देखिए हम बीच खेत में आ चुके हैं, जैसा कि आप देख रहे हैं पूरी तरह से फूल चुका है और ये रचना मटर इसको बोलते हैं दोस्तों। और ये काफ़ी स्वस्थ पौधा है और कोशिश करेंगे ज़्यादा से ज़्यादा आगे वीडियो में आपको इसके बारे में बताएं। <clears throat> दोस्तों इसको बोने से पहले सबसे बड़ी खासियत ये देखना है कि आपकी ज़मीन <clears throat> उस योग्य है कि या नहीं, ठीक है। दूसरी चीज़, बोने से पहले आपको जैविक खाद इसमें ज़्यादा से ज़्यादा डालें, घास कम से कम हो, बाकी हमारे खेत में थोड़ा घास है दोस्तों, तो इस सब चीज़ों का ध्यान रखना पड़ता है दोस्तों। तो इस वीडियो में तो मैं इतना ही बताऊंगा दोस्तों। नमस्कार। अगर चैनल आपको अच्छा लगे तो लाइक एंड सब्सक्राइब करें।